नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप डाइट की मदद से अपनी Piles को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आपके Piles की ग्रेड जस्ट वन है, यानी कि वो इतने छोटे हैं कि अभी वो लैट्रिन के रास्ते बाहर नहीं आ रहे हैं, तो बहुत बार जस्ट डाइटरी मॉडिफिकेशंस कर कर ही आप उसकी ब्लीडिंग को रोक सकते हैं। और अगर ऐसा करके आपको ब्लीडिंग नहीं हो रही है और ये Piles अगर प्रोग्रेस नहीं करते हैं ग्रेड टू में, तो हो सकता है कि आपको इसके लिए कोई भी ऑपरेशन या प्रोसीजर ना करवाना पड़े। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए, हो सकता है कि आपके लिए लाइफ चेंजिंग हो। खाने में हमने वो सब चीज़ें अवॉइड करनी हैं जिससे हमें कॉन्स्टिपेशन हो, और वो सब चीज़ें बढ़ानी हैं जिसमें हमें कॉन्स्टिपेशन ना होने में हेल्प करे। ऐसे में पानी का इंटेक ज़्यादा होना और फाइबर का इंटेक ज़्यादा होना बहुत ही ज़रूरी है। पानी जितना ज़्यादा हो सके उससे ज़्यादा से ज़्यादा पीजिए। पानी को आप किसी भी फॉर्म में ले सकते हैं, जैसे कि सिंपल साधारण पानी, या किसी और फॉर्म में, जैसे उसमें नींबू डालकर नींबू पानी बना के, या पतली लस्सी, या किसी सूप्स के फॉर्म में। सो बेसिकली हमें लिक्विड इंटेक बढ़ाना है और वाटर किसी भी फॉर्म में हो वो आपके लिए अच्छा ही है। फाइबर को बढ़ाने के लिए बहुत सारे तरीके हैं। अगर आप वेजिटेबल्स ले रहे हैं तो उन्हें ओवर कुक ना कीजिए। दाल ले रहे हैं तो दाल छिलके वाली लीजिए। आटे के अंदर फाइबर ज़्यादा रखिए, यानी उस बहुत ही वाइट तरह का आटा ना हो, या मिक्स्ड मैलेट्स हों जिसमें फाइबर ज़्यादा हो। ओट्स में फाइबर अच्छा होता है। इसके अलावा अगर दाल ले रहे हैं तो बिना छिलके के बजाय छिलके वाली दाल लीजिए ताकि फाइबर के कंटेंट ज़्यादा रहे। और अगर फ्रूट ले रहे हैं तो फ्रूट ऐसे लीजिए ताकि अगर उनका बिना छिलके उतारे आप खा पाएँ तो खाइए। जैसे कि एप्पल है, उसका छिलका निकालिए नहीं। फ्रूट जूसेस के बजाय होल फ्रूट्स लीजिए, जूसेस में फ़ाइबर नहीं रहता। सो अगर आप संतरे को एज सच खाएंगे तो फाइबर अच्छा रहेगा, अगर जूस निकाल कर लेंगे तो फाइबर नहीं रहेगा। इसके अलावा स्टार्ची चीज़ों को अवॉइड कीजिए, जैसे आलू, शकरकंदी, अरबी, इन सब चीज़ों में स्टार्च ज़्यादा रहता है। और ऑयली चीज़ों का कंजम्पशन कम कीजिए, स्पेशली वो ऑयल जिस जो रीयूज़ किया जा रहा है। जैसे मार्केट में ऑयली चीज़ें मिलती हैं, समोसा, कचौरी, इनमें रीयूज्ड ऑयल है जो कि आपकी सेहत के लिए अच्छा नहीं है। अगर आप अल्कोहल या स्मोकिंग कर रहे हैं तो इसे कम कीजिए, इससे भी कॉन्स्टिपेशन बढ़ती है। और अगर कैफीनेटेड ड्रिंक ज़्यादा ले रहे हैं, जैसे बहुत ज़्यादा चाय या कॉफ़ी लेना या किसी और फॉर्म में कैफीन लेना, तो उसे भी कम करना शुरू कीजिए। खाने में मसाले की क्वांटिटी को कम कीजिए, ज़्यादा तीखा मसाला या मिर्ची, इससे भी कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम बढ़ सकती है। ध्यान दीजिए कौन से खाने से आपको ये दिक्कत बढ़ रही है, स्पेसिफिकली उस खाने को अपनी डाइट से निकाल दीजिए। कुछ एक मॉडरेट एक्टिविटी रखिए, फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा रखिए, जिससे कि कॉन्स्टिपेशन ना होने में आपको हेल्प मिलेगी। सो I hope कि ये सारी चीज़ें करके आप अपनी कॉन्स्टिपेशन या स्टूल्स को और बेटर कर पाएंगे और Piles की प्रोग्रेशन को कम कर पाएंगे। ये सिर्फ Piles की प्रोग्रेशन ही नहीं, उसके अलावा अगर आपको ऑलरेडी सर्जरी हो चुका है या Piles के लिए कोई प्रोसीजर हो चुका है, तब भी इन सब चीज़ों पे ध्यान दीजिए ताकि ये दोबारा ये प्रॉब्लम आपको फेस ना करनी पड़े। इवन Piles के अलावा अगर fissure या fistula की प्रॉब्लम से आप पीड़ित हैं तो उन सब चीज़ों में भी इन चीज़ों का ध्यान दीजिए। तो सिंपल सा सोल्यूशन है, जो चीज़ें आपको बेटर कर रही हैं इस फॉर्म्स में उसे बढ़ाना है और जो चीज़ें आपको कॉन्स्टिपेशन की तरफ ले जा रही हैं उन्हें कम करना है। इसके अलावा लोग अपने स्टूल्स को रोक लेते हैं, यानी कि हम अपनी ज़िंदगी में इतने बिज़ी हो जाते हैं कि जब नेचर की कॉल आती है तो हम इमीडिएटली टॉयलेट जाने के बजाय कुछ देर स्टूल्स को होल्ड कर लेते हैं, जिससे कि वो हार्ड हो जाता है। तो इस चीज़ पर ख़ास ध्यान देना है कि जब भी आपको नेचर की कॉल आए, आप इमीडिएटली अपना काम छोड़कर सबसे पहले टॉयलेट जाइए और फिर अपना काम कंटिन्यू कीजिए। सो आई होप कि ये वीडियो देखकर आपको कुछ सिंपल मेथड्स, टिप्स समझ में आए होंगे जिससे आप अपनी लाइफ बेटर कर सकते हैं and you can become a much healthier and happy person. Thank you.